नमस्कार, स्वागत है आपका मेरे YouTube channel I T I three sixty degrees में। CITS 2021 में अब जो सेकंड राउंड में स्पॉट एडमिशन का आप लोगों को मौका दिया था, तो उसमें आप लोगों के कैसे कॉलेज चॉइस करना है वो मैं इस वीडियो में बताऊंगा। आप लोगों की बहुत रिक्वेस्ट आ रही थी कि सर एक वीडियो बना दीजिए ताकि हम लोग को अच्छी तरीके से गाइडेंस मिल सके। मैं दो दिन से वेट कर रहा था कि ऑफिशियल वेबसाइट पे किसी भी NSTI में कितनी सीट खाली हैं या फिर ITOT में कितनी सीट खाली हैं, इसका जो विवरण है कोई फ़ाइल अपलोड हो। फ़िलहाल ऑफिशियल वेबसाइट पे ऐसी कोई फ़ाइल अपलोड नहीं हुई है। उन लोगों ने ऑफिशियल वेबसाइट पे कोई भी फ़ाइल अपलोड नहीं की है जिससे हमें पता सके पता चल सके कि किस NSTI में कितनी सीट खाली है। तो फ़िलहाल आप लोग जब अप्लाई करेंगे तो उस समय आपको वैकेंट सीट वहाँ पर दिखाएगा। कैसे आप वैकेंट सीट देखेंगे वो मैं आपको आगे बताऊंगा जब मैं अप्लाई करूंगा तब। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आप लोगों के गाइडेंस के लिए मैं एक वीडियो बना रहा हूं, आप लोग यहां पर ऑफिशियल वेबसाइट पे देख सकते हैं। राउंड के लिए स्पॉट काउंसलिंग के रजिस्ट्रेशन के लिए आप लोग ये लिंक देख सकते हैं, final spot admission registration link. तो इस लिंक पे आप क्लिक करके रजिस्ट्रेशन करेंगे। जैसे ही इस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आपका रजिस्टर्ड मेल आईडी और मोबाइल नंबर कैप्चा डालेंगे तो अपनी प्रोफाइल लॉगिन कर लेंगे। मैं एक प्रोफाइल आपको लॉगिन करके बता देता हूँ कि आगे की क्या प्रोसेस है। तो देखिए एक प्रोफाइल मैंने लॉगिन कर ली है। आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कि इलेक्ट्रीशियन ट्रेड का ये छात्र है। तो इलेक्ट्रीशियन ट्रेड का छात्र है तो इसके पूरे ऑल इंडिया में पाँच से ज़्यादा इसके जो हैं NSTI college हैं या ITOT हैं, तो इसका पांच ऑप्शन आएंगे चॉइस करने के लिए। तो आप पांचों ऑप्शन जो है वो चॉइस कर सकते हैं। ऑप्शन आपको कैसे चॉइस करना है, जिसमें ज़्यादा सीट हैं आप लोग अपने हिसाब से देख लीजिएगा। या तो यहाँ पर आप जो भी आपकी फर्स्ट चॉइस रहने वाली है तो यहाँ पर आप क्लिक करेंगे, सारी जो है NSTI के नाम आ जाएंगे, तो आप फर्स्ट चॉइस इसमें फिल कर लेना। तो जैसे कि मैं इस छात्र का जो है NSTI Bengaluru जो है वो फर्स्ट पे कर लेता हूँ। सेकंड पे जो भी चॉइस मुझे लगता है ITI जो ITOT Bhopal है उसको कर लेता हूँ। थर्ड पे मैं ITOT Lucknow कर लेता हूँ और फोर्थ पे ITOT जो nsti hyderabad कर लेता हूँ और फिर nsti chennai कर लेता हूँ। तो ये पांच चॉइस हैं, आप अपने अनुसार देख लीजिएगा। इनको आप कई बार चाहें तो चेंज भी कर सकते हैं। ऐसा नहीं आपने एक बार जो पांच चॉइस भर दी हैं वो आपकी कंफर्म हो जाएंगी। आप चाहें तो उसको जो लास्ट डेट दे रखी है पंद्रह तारीख को, तो उससे पहले पहले आप कितनी बार उनको रीसेलेक्ट भी कर सकते हैं। मैं आपको रीसेलेक्ट भी करना बता दूंगा। तो पहले मैं आपको सेलेक्ट करके पांच मैंने सेलेक्ट कर दी हैं, उसके बाद मैं सबमिट करूंगा। तो जैसे ही मैं सबमिट करूंगा तो यहाँ पर मैं चलिए सबमिट कर लेता हूँ। सबमिट करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि NSTI Bengaluru में यहाँ पर पचास सीट हैं।
पचास सीट तो यहाँ पर हैं, पर इसमें कितने एडमिशन हुए हैं अभी तक, तो देखिए पचास सीट हैं जिसमें से थर्टी नाइन एडमिटेड हैं, मतलब थर्टी नाइन जो हैं वो एडमिशन हो चुके हैं। अब पचास में से थर्टी नाइन घटाएंगे पर वैकेंट रह जाएंगे। तो एन एस टी आई बेंगलुरु में अभी भी तेरह जो सीट हैं इलेक्ट्रीशियन की वो वैकेंट हैं। तो उन तेरह सीट पे अप्लाइड कितने लोगों ने किया है, अप्लाइड किया है तिरपन लोगों ने और पोजीशन है बत्तीस। तो यहाँ पर तेरह सीट हैं और ये छात्र की पोजीशन आ रही है बत्तीस, तो मतलब तेरह सीट हैं और इसकी बत्तीसवीं पोजीशन आ रही, तो इसका मतलब कि इसमें तो इसका सिलेक्शन हो नहीं पाएगा। तो हम I T O T Bhopal को फर्स्ट चॉइस बना के देख लेते हैं। तो I T O T Bhopal को फर्स्ट चॉइस जैसे मैं बनाया हूँ बनाया हूँ तो यहाँ पर देख सकते हैं सीट तो यहाँ पर है कितनी, सौ सीट है। एडमिटेड कितने हैं यहाँ पर, सत्तर हैं। तो यहाँ पर वैकेंट सीट बची तीस, तीस में से जो अप्लाइड किया है एट्टी नाइन लोगों ने और उनकी पोजीशन जो है छात्र की वो फोर्टी फोर है। तो तीस सीट हैं और उनकी पोजीशन है वो फोर्टी फोर है, मतलब यहाँ भी इनका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। तो अब मैं चॉइस है वो ऐसे ही बदल लेता हूँ। चलिए I T O T Lucknow कर लेता हूँ फर्स्ट चॉइस। तो I T O T Lucknow जैसे मैं फर्स्ट चॉइस करूँगा तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सीट यहाँ पर कितनी है, सौ, और यहाँ पर अप्लाइड कितने लोगों ने किया है, ये एडमिटेड लोग हैं यहाँ पर तिरानवे, मतलब सात सीट यहाँ पर वैकेंट है। तो सात सीटों पे एक सौ सत्तावन लोगों ने अप्लाई किया है और यहाँ पर जो पोजीशन है इनकी वो नाइन्टी सेवन है, मतलब सात सीट सीट हैं जिसमें इनकी जो पोजीशन है वो नाइन्टी सेवन है, तो इस पर भी इनका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। तो ऐसे ही मैं चॉइस है वो बदलता रहता हूँ। N S T I Hyderabad choice कर, चलिए मैं चेन्नई चॉइस करके देख लेता हूँ। तो चेन्नई में टोटल एक सौ पचास सीट हैं, एक सौ सत्रह लोग एडमिटेड हैं। तो यहाँ पर जो सीट वैकेंट बची वो थर्टी थ्री बची। थर्टी थ्री थ्री में जो अप्लाइड किया है वो लगभग वन एट्टी नाइन स्टूडेंट ने अभी तक अप्लाई किया है, इनकी पोजीशन है सौ। तो यहाँ भी, भी इनका सिलेक्शन नहीं हो पाएगा। तो ऐसे आप लोग जो है वो फर्स्ट चॉइस है उसको आप बदलते रहिएगा। तो अब यहाँ पर मान लीजिए कि ये पांचों चॉइस आपने फिल कर ली और आपका किसी में भी यहाँ पर चांस नहीं बन रहा है। जितनी भी वैकेंट सीट है, सीट में से एडमिटेड घटा देना, वैकेंट सीट आ जाएगी। और वैकेंट सीट से अगर आपकी पोजीशन कम है तो आपका नंबर आने का चांस है, अगर पोजीशन ज़्यादा है तो आपका नंबर आने का चांस नहीं है। तो मान लीजिए कि आप जो पांच चॉइस आपने भरी हैं तो कहीं पे भी अगर आपका नंबर आने का चॉइस नहीं है तो आप लोग क्या करना है, इसको फिर से रीसेलेक्ट कर लेना। तो यहाँ पर मैं फिर से रीसेलेक्ट कर लेता हूँ तो सब चॉइस मेरी हैं जो रीसेलेक्ट हो जाएंगी। तो यहाँ पर फिर से मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। चलिए मैं I T O T जो है दबंगारे फिल कर लेता हूँ, यहाँ पर काफ़ी सीट रहती है। फिर मैं I T O T चलिए और भी मैं देख लेता हूँ, इसमें I T O T Bhubaneswar fill कर लेता हूँ। फिर I T O T जो है देहरादून फिल कर लेता हूँ। फिर I T O T Chennai fill कर लेता हूँ। चेन्नई में तो इसकी रैंक सही नहीं थी। I T O T फिर जो भी है, अगर गवर्नमेंट में ही लेना है तो government I T O T आप लोग फिल करिए, या N S T I Mumbai में फिल कर लेता हूँ। फिर जो एन एस टी आई है वो काल चेन्नई फिल कर लेता हूँ। तो उसके बाद मैं फिर से इस पर सबमिट कर देता हूँ। सबमिट करने के बाद मैं यहाँ पर देखता हूँ कि बाकी आप लोग देख लीजिएगा। तो यहाँ पर आप अपनी जो है फिर से यहाँ पर देख लीजिए, इतनी सीट है, इतने एडमिटेड है, अप्लाई इतने लोग किया है और इनकी रैंक है वो इत, वो यहाँ पर आपकी रैंक लास्ट में दिखाएगी पोजीशन। ऐसे ही आप जिसे भी चाहें उसको फर्स्ट चॉइस बना के देख सकते हैं। जहाँ पे भी आपको पॉसिबिलिटी लगे कि जितनी सीट हैं, वैकेंट सीट हैं, तो टोटल सीट में से एडमिटेड घटा देना है, वैकेंट सीट आ जाएगी। उसमें आपकी पोजीशन अगर वैकेंट सीट के अंडर आती है तो आपकी जो पोजीशन है तो नंबर आने का चांस है वो काफ़ी है, नहीं तो आपका नंबर आने का चांस नहीं है। ऐसे ही आप लोग सेलेक्ट करते रहिएगा। तो आशा करते हैं कि आप लोगों इस वीडियो से समझ गए होंगे कि आपको सेलेक्ट कैसे करना है और आपकी पोजीशन और आप अपना पोजीशन कैसे चेक कर सकते हैं, कहाँ पर कितनी वैकेंट सीट है वो भी आप चेक कर सकते हैं। तो वैकेंट सीट का अलग से कहीं पे ब्यौरा नहीं दिया है, ऐसे ही आप अप्लाई करेंगे तभी आपको वैकेंट सीट दिखेगी, वैसे आपको वैकेंट सीट नहीं दिख रही है इसमें। तो आशा करते हैं कि इस वीडियो से आप लोग जो है अपना रजिस्ट्रेशन अच्छे से कर लेंगे। और बाकी आप लोगों को पता ही है कि 15 तारीख को साढ़े पाँच बजे ये लिंक है वो डीएक्टिवेट हो जाएगा। तो 15 तारीख के साढ़े पाँच बजे से पहले पहले आप सारे कॉलेज चॉइस कर लेना। अगर आप कॉलेज को अपना रैंकिंग देखते रहना, अगर आपको लगता है कि मेरी इस कॉलेज में रैंकिंग है वो जो वैकेंट सीट है उससे ज़्यादा है, तो फिर उसको आप अपने कॉलेज को चेंज करते रहना। तो इस हिसाब से आपको पता चलता रहेगा कि हाँ मेरा नंबर किसी भी एन एस टी आई या फिर I T O T में आएगा या फिर नहीं आएगा। अगर आ जाएगा तो फिर आपको फिर से जो है वो सात दिन का सत्रह से तेईस तक का समय दिया जाएगा, आप वहाँ जाके अपना डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन करा के तुरंत एडमिशन ले सकते हैं। तो आशा करते हैं कि इस वीडियो में जितनी भी जानकारी दी है वो आप लोगों को पसंद आई होगी और आप लोगों के लिए ये जानकारी यूजफुल भी होगी। अगर वीडियो यूजफुल लगा हो, जानकारी अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिए। अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। इस वीडियो में बस इतना ही, धन्यवाद।